What's up guys, welcome to my channel. Channel पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो कैलकुलस की जो बुक है इसकी एक्सरसाइज 1.3 का आज मैं आपको करवाऊंगी क्वेश्चन नंबर 14। इससे प्रीवियस तमाम क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज के देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में हर क्वेश्चन के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है। कैलकुलस एक्सरसाइज 1.3 देखेंगे तो उसमें 1.3 के सारे क्वेश्चंस मौजूद होंगे। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। तो फंक्शन गिवन है, इसमें कहा गया है कि कॉन्टीन्यूस फंक्शन को हमने प्रूव करना है x is equal to zero पे। तो इसके लिए हमें फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो पे देखते हैं। तो एफ ऑफ ज़ीरो फंक्शन की value x is equal to zero पे ज़ीरो है, तो ये आ गया। वैसे तो रूल ये है कि हम लेफ्ट और राइट, राइट लिमिट चेक करके बताते हैं कि फंक्शन कॉन्टीन्यूस है या नहीं। वहाँ अगर x less than zero, greater than zero, less than one, उसमें हमें ज़रूरी होता है कि हम राइट और लेफ्ट लिमिट फाइंड करें। या यहाँ पे मॉड आ जाता तो मॉड में वैल्यू चेंज हो जाती है, राइट लेफ्ट लिमिट में यानी कि लेस देन ज़ीरो पे नेगेटिव हो जाता है और ग्रेटर देन ज़ीरो पे पॉजिटिव हो जाता है, उसमें ज़रूरत होती है। अदरवाइज़ इस तरह का फंक्शन हो तो हमने डायरेक्ट एक ही लिमिट चेक कर लेनी है ज़ीरो पे, तो हमें पता चल जाएगा कि फंक्शन कॉन्टीन्यूस है या नहीं। तो limit x approaches to zero f of x is equal to limit x approaches to zero, function है x cos one over x, function put कर दिया हमने। अब फंक्शन लिमिट अप्रोच कर रही है, एक्स अप्रोच कर रहा है ज़ीरो को, इसमें लिमिट पुट करें तो एक्स की जगह पे ज़ीरो और यहाँ पे cos one over cos one over zero, तो cos one over zero infinity होता है। और कोज इन्फिनिटी को अगर डिफाइन हम करें कोज इन्फिनिटी को, तो इसका जो रेंज होती है इसकी one minus one to one होती है, यानी कि हम इसको डिफाइन करते हैं माइनस वन टू वन। यहाँ पे माइनस है, मैंने शायद प्लस कर दिया है, ये माइनस है, माइनस यहाँ पे ये माइनस में माइनस वन टू वन, इस तरह हम डिफाइन करते हैं इसकी डोमेन और रेंज। आप प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं। तो कोस वन ओवर इन्फिनिटी पे आंसर देता है माइनस वन टू वन, तो इस इंटरवल के दरमियान वैल्यूज़ होती हैं। तो हम लिख सकते हैं यहाँ any number in minus one to one, तो इसका आंसर आएगा any number in minus one to one. Minus one और वन के दरमियान कोई भी नंबर हो वो ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा, आंसर ज़ीरो आ जाएगा। तो फंक्शन की वैल्यू और लिमिट की वैल्यू बड़ा इजी हो गया क्वेश्चन, दोनों इक्वल आ गई ना। तो हम लिख सकते हैं कि एफ ऑफ ज़ीरो इक्वल है limit x approaches to zero f of x की। फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो पे और लिमिट की वैल्यू ज़ीरो दोनों इक्वल आ गई। So function is continuous, so function is continuous at x is equal to zero, is continuous at x is equal to zero. तो x is equal to zero पे फंक्शन होगा कॉन्टीन्यूस, तो ये इसका आंसर होगा। मैं ये बताना था क्या ये फंक्शन कॉन्टीन्यूस है या नहीं। तो नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे इसका नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15।